थोड़ी सी परिस्थितियां बदल भी जाएंगी और कठें भी हो जाएंगी क्योंकि वो खेलेंगे अंडर लाइज आज सिक्का किस के पक्ष में गिरेंगे फैद्स चुना है कप्तान ने and we've got heads batting first, बड़िया advantage दर्शोकों का जमावला देखकर ऐसा लगता है कि आधा कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर बड़िया judgment तेज रनिंग बड़िया run बटोरा बल्ले बाजो ने और इस शॉट के साथ खुला इनका खाता ये चौका नहीं संदेश है, चौके से की शुरुवात है ना ना बिल्कुल नहीं पड़पा इस गेंद को और आप फस गए है बल्ले बास चीते को बीचे छोड़ दें, इतनी तेज भागा ये बल्ले बास एक रन की प्राप्ति स्टैंस में फील्डर नहीं होते, वहीं समंगवा लीजिए, क्योंकि मिलेंगे छे इस गेंद को तारे में कर दिया है तब्दील, ग्राविटेशनल फोर्स, मिल गया है छे छे और छे, एक दर्जन रन दो गेंदों में अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही, लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती जान जोगदियां बल्ले बास ने, विकेट बचाना चाहते हैं ये लेकिन बची है क्या, उत्साहब विश्वास भी है, विकेट बिलने की आस भी है बोलिंग चेंज का है समय, वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है शुरुवात तो अच्छी थी, लेकिन हुआ एक अबरप्ट एंड, बढ़िया पकड़ा कैच और इस इनिंग की पहली विकेट गेंद बास की अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर, जस्ट गो बैक तो बेसिक्स इस गेंद को पढ़ने में पूरी तरह से आसमर्थ बल्ले बास बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया, एक और डॉट बॉल गेंद बास की वन बाउंस और चौका इस गेंद के साथ बल्ले बास को किया चारो खाने चित चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम, खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी फिल्डर की अच्छी एफट और बड़िया थ्रो भी बल्ले बास क्रीज से बहुत दूर रहे गए खुड़ा सा इंको संभल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी कि अंत तक ये नाबाद रहे खुबसूरत टाइमिंग जबर्दस शॉट गेंद के नीचे आए और बहुत पीछे भेजा छे रंग के साथ ओवर गया समाप एक और ओवर के समापती और समय है बोलिंग में चेंज का एक्सलेंट इनेंग्स बहुत आधाज अच्छा तो कप्तान ने मीडियम पेसर को गुलाया है अटैक पाई समय जरूर लिया है लेकिन अब फील्ड प्लेस्मेंट दुरुस्त है बेटर सेफ दैन सॉरी बल्ले बाज जोखिम उठाएगा नहीं डॉट बॉल टाउं दा ग्राउंड सीधा शॉर्ट लेकिन कहलाएगा स्कलॉक इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त विविदिता के लिए मिश्रन के लिए पहचाना जाता है ये गेंदबाज इस बार राउंड दस्टंप से मुश्किल से एक डेड़ स्टंप दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीक निशाना जोरदार अपील फील्डिंग यूनिट से लेकिन अंपायर ने फैसला दिया बल्ले बास के पक्ष में नट आट क्यू्स बास ऌब Tajane क्योर्प्वाट क्योर्थ बाजुए खोल दी अंपायर ने वाइड का किया है इशारा जबर्दस्त अंदाज में आफ दे मार्क अदबुद अविश्वस निये शॉट इस बल्ले बास्ता उची दूर गई है रोकेट की जरा केंद बास के लिए थोड़ा मेहंगा और प्रतीत होता है अक्रियोगी है शुरुआत और दर्शक दीरगा में बहुत सारा रोमांच बड़ी आगे कोई रन नहीं स्लैंग दर्शकों किया फील्डर में तबदील इस शॉट ने लूटी वहवाई फील्डर भी सिरफ पीछे मुड़ कर देखेंगे छे रन खाते में फील्डर गिया ची एफ़ और बड़ी अ तोबी जबर्दस स्वीप पैक्समेन के द्वार है आउट कॉट क्या कर रहे हैं यह क्या सोच रहे हैं यह कैचिंग प्रैक्टिस है क्या लड़ाई की समापती हो रही है यहां बैट्समेन की समापती पिल्कुल साधारन बल्ले पर अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है प्रैकिंग शॉट हवा में है शॉट फील्डरों को छोड़ो दर्शतों को भी नहीं लगेगी हवा स्टेडियम के बाहर चेरन जबरदस्त हेट सूपर हेट पहली गेंद पर छक्का इस से बहतर शुरुआत कहां है संभव झाल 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 पिर्चे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रेट श्लॉग डाउन दा ग्राउंड ओवर की छटी गेंद लेकिन बटो रहा है चौक का अंत तक पता नहीं था कि कौन सी टीम मार जाएगी बाजी जीतने वाली टीम को बधाई लेकिन तारीफ करनी होगी जिस जजबे के साथ लड़ी है वो टीम जो अंत में मैच हार दे लड़ाई तो बहुत की लेकिन मैच को जीत ना सके लड़ाई की तारीफ जरूर लेकिन झाल